Hello friends, welcome to my YouTube channel StudyPoint. आज हम Neha's Alarm Clock Unit 1 Marygold book में से पढ़ेंगे ये स्टोरी. तो चलिए, शुरू करते हैं. Narrator, ring, ring, ring. Off goes the alarm clock at 6 in the morning. Neha makes a face and covering her ear with a pillow snuggles under the warm blanket. But she knows, she has to get up, she matters to herself. Narrator, ring, ring, ring. घंटी बस्ती है. Off goes the alarm clock at 6 in the morning. जो Neha की alarm clock है, वो सुबा 6 बजे बजने लगती है. नेहा makes a face and covering her ear with a pillow snuggles under the warm blanket. नेहा अपने कानों को pillow, pillow मतलब होता है, तक ये से ढखती है और blanket के अंदर गुश जाती है. But she knows, she has to get up. मगर उसे पता था कि ये उसे उठना ही पड़ेगा. She matters to herself. Matress का मतलब होता है, बढ़बढाना. वो अपने उपर बढ़बढाने लगी. नेहा, this alarm clock always rings at six and pulls me out of the bed. ये alarm clock हमेशा मुझे छे बज़े उठा देता है और bed से उठा देता है. It's so unfair, ये अच्छा नहीं होता है. How I would love to sleep a little longer in the morning. मैं चाहती हूँ कि मैं बस सोती ही रहूं. I wish this alarm clock would forget its job sometimes. मेरी ये विश है कि ये alarm clock अपनी जॉब से हट जाए. मतलब कि नेहा को सुबा सुबा न उठाए. Narrator, something falls. नेहा smiles. कुछ गिरता है और नेहा खुश हो जाती है. नेहा, oh my clock has fall. मेरी जो घड़ी है वो तो गिर गई. How happy I am. मैं कितनी खुश हूँ. Tomorrow, I can get up late. मैं बहुत, मैं लेट उठूंगी. Narrator, next morning there is no alarm. अगली सुबा, वहाँ पे कोई alarm clock नहीं थी. So, नेहा sleeps and sleeps. तो नेहा बस सोती गई, सोती गई, सोती गई. The small chirpy birds, which come to the windowsill. Every morning find, नेहा still sleeping. जो small chirpy bird है, वो हमेशा, हर सुबा, नेहा की विंडो पे आकर बैट जाती है. और जब नेहा सोती रहती तो वो, जो small chirpy bird है, वो नेहा की विंडो पे आकर बैट जाती है. बैट बोलती है, जल्ली से उठो, जल्ली, नेहा, ओ नौ, ये क्या हुआ, इफ इट्स नॉट दा अलारम क्लॉक, ये कोई अलारम क्लॉक नहीं है, इट्स दीज बैट्स, ये सब तो चिडियां है, वाइ डोंट दे लीम मियोरान, ये मुझे अकेला क्यों नहीं छोड़ दे दे नेरेटर, इवन दिश विश अफ नेहा स कम्स तू, ये विश भी नेहा की सच हो गई, दा, नेक्स नॉर्ण, दे नॉट अलारम क्लॉक, देर आ नो बट्स एदर, अगले दिन वहाँ पर कोई भी अलारम क्लॉक नहीं थी, महाँ पर कोई बड भी नहीं थी, बट देर इ टू, वांट हर टू, मिस दा, स्कूल बस, मगर कोई है ऐसा जो नेहा की स्कूल बस, नहीं मिस करता, नहीं मिस करता, कैन यू गैस हू इस इट, क्या आप गैस कर सकते कि वो कौन है, दा, बिग ब्राइट सं, जो बहुत बड़ा और ब्राइट सूरज है, वो, वो नेहा के रूम में एक बड़ी सी स्माइल के साथ आया, ओ, माय नेहा, ओ, माय आईज, नेहा भोलते हैं, ओ, मेरी आखे, now it's the sun waking me up, अभी तो ये sun मुझे उठा रहा है, cannot he let me be, ये मुझे अमेशा क्यों उठाता है, narrator, even this wish of नेहा's come true, ये भी विश नेहा की true हो गई, ये मतलब की सच हो गई, next morning the sun is behind the clouds, अगले दिन जो सूरस था वो बाजलो के पीछे ढग गया, सो नेहा snows till she hears her mother's voice, नेहा खराटे माल कर सो गई, जब तक उसी mother की मतलब की उसकी मम्मी की आवाज नहीं सुनाई दी, Mother, wake up sleepyhead, you miss, you will miss the bus, जल्दी उठो sleepyhead, आप अपनी bus मिस कर रहे हैं, नेहा, oh no, why does mother have to wake me up, मेरी मदर मुझे क्यों उठा रही हैं, narrator, there is no escape now, नेहा gets up and gets ready, आप कुछ भी नहीं हो सकता है, नेहा उठती है और ready होती है, can you imagine what happens the next day, क्या आप imagine कर सकते हैं, कि अगले दिन क्या होँआ होगा, नेहा wakes up with her start, नेहा उठना शुरू करती है, हर मदर सेज, it is six o'clock, she calls out to her मदर, नेहा, मा, who woke me up today, नेहा बोलती है अपनी मदर से, कि आज उसे किसने उठाया, narrator, mother smiles, mother smile करती है, mother, who else, you of course, नेहा, but I was sleeping, how good I, मदर बोलती है कि तुमने खुदी को उठाया है, तो नेहा बोलती है, मगर मैं तो सो रही थी, तो मैं कैसे अपने आपको उठाऊंगी, mother, now tell me, why do you eat your lunch every day at one in the afternoon, तुम हमेशा आपको एक बज़े अपना लेंच क्यों करती हो, नेहा, I feel hungry, नेहा बोलती है, जब मैं hungry feel करती हूँ, जब मुझे भूक लगी रहती है, mother, why do you sleep at nine every night, तुम, mother बोलती है, तुम हमेशा नौ बज़े रात को क्यों ही सोती हो, नेहा, because I feel sleepy, नेहा बोलती है, क्योंकि मुझे sleepy feel होता है, मुझे सोने कमन करता है, mother, there is a clock inside you, which tells you when to eat, when to sleep, and when to wake up, mother बोलती है, आपके अंदर एक clock है, जो आपको बताती है, कि आपको कब खाना है, आपको कब सोना है, और आपको कब उठना है, नेहा, oh, oh, I better rush now, अब मैं बहुत अच्छा feel कर रही हूँ, I don't want to miss the bus, मैं अपनी बस को नहीं मिस करना चाहती, mother, relax, relax, today is Sunday, mother बोलती है, आराम से, आज Sunday है, नेहा, oh, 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 नेहा बोलती है, oh, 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 so thank you दोस्तों, आज के लिए बस इतना ही, और इस स्टोरी के राइटर है, गिरीजरानी अस्थना, ओके, तो आज के लिए बस इतना ही, फिर से मिलेंगे एक वीडियो के साथ, हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, और शेयर करें, और कमेंट करें, बाई बाई,